देखिएगा, आज पूरी पूरी उम्मीद है, आज सत्रह दिन हो गए हैं, दिवाली वाले दिन ये घटना मेरे ख्याल लगभग घटी थी, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण थे। लेकिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने नेतृत्व के अंदर जिस प्रकार से लगातार मुख्यमंत्री जी की कर्मठता के कारण वहाँ के कर्मचारियों को लगाया, देश विदेश की मशीनों को वहाँ पर लगाने का काम किया और प्रकृति ने अनेकों अनेक बार रोकने का भी काम किया। बड़ी बड़ी चुनौतियाँ उसके बीच में आई हैं, लेकिन उन चुनौतियों का बराबर मुकाबला किया गया। ज्ञान, विज्ञान और हमारा जो धर्म की आस्था है सनातन, आखिर में सनातन के चरणों में भी जाना पड़ा और वहाँ पर पूजा पाठ करने के बाद आज आस लगी है। करीब करीब दो मीटर का एरिया है जिसमें पाइप नहीं जा सका, जो जानकारी मिली है वो पाइप आगे तक जाएगा और उस प्रकार से उनको बाहर निकालने का प्रयास चालू होगा। कोई उतावलापन उसके अंदर जो एक्सपर्ट बता रहे हैं उतावलापन नहीं है, लेकिन सबको सही ढंग से स्वस्थ निकाला जाएगा। और सबसे बड़ी बात है कि वहाँ के मुख्यमंत्री जी ने जिस प्रकार का प्रबंधन वहाँ पर कर रखा है, वहाँ पर एक हॉस्पिटल, टेम्परेरी हॉस्पिटल खोला गया है, इकतालीस एम्बुलेंस लगाई गई हैं और उसके बाद में उनको हॉस्पिटलाइज किया जाएगा, क्योंकि जो सत्रह दिन वो रहे हैं उसमें बॉडी की अनेकों अनेक प्रक्रिया अनेकों अनेक तरीके से आहत भी होती हैं। वहाँ से उनको लगता है कि जिस प्रकार से वहाँ का वातावरण, वहाँ के लोगों ने पैनिक नहीं होने दिया और प्रधानमंत्री ने जो आह्वान किया था वहाँ की जनता को, और जनता ने भी पैनिक नहीं होने दिया, साथ साथ जो वहाँ के लोग कर्मचारी बाहर काम कर रहे थे, जो उनके रिश्तेदार आए हुए थे, उनकी भी देखभाल का जो प्रधानमंत्री ने आह्वान किया था और मुख्यमंत्री ने सही तरीके से उसको टैकल किया, तो मुझे लगता है कि ये आज के दिन रात को बारह बजे तक मुझे लगता है खुशखबरी मिल जाएगी कि सारे लोग सकुशल बाहर निकल आएंगे।
इसी मामले।
बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि जो वो इच्छा कर रहे थे कि कोई घटना घट जाए और हम अपनी राजनीति कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा उनका इतिहास रहा है इनका मौत पे राजनीति करने का। जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बने, करीब पंद्रह बीस लाख लाखों लोग मारे गए, देश का बंटवारा हो गया। इंदिरा गांधी बनी, अब भोपाल गैस कांड आपको ध्यान है, हजारों लोग मारे गए, आज भी विकलांग पैदा हो रहे हैं। राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने, बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती दहलती है। आज भी वही प्रयास कर रहे हैं कि मौतें हों तो हम चील कौए की तरफ से मर रहे हैं और अपनी राजनीति चमका लें। और बड़ा दुख होता है कि ऐसे प्रधानमंत्री के जो रात दिन काम करते हैं, मेहनत करते हैं, नेतृत्व करते हैं, उनके बारे में ऐसा करना, आज पूरा देश उनके लिए थू थू कर रहा है कांग्रेस के लिए।
कि कांग्रेस को अपनी राजनीति से बाज नहीं आती और ये हमेशा राजनीति के लिए अगर सौ को बात करते हैं। मैंने तो कहा था तीन दिन पहले भी, कह रहे थे कि अगर और अच्छा करते तो क्या अच्छा करते बताओ ना, आप तो ज्ञान विज्ञानी आदमी हो, तो आप तो आलू से सोना बनाने वाले लोग हो, आप तो कोई भी आपके मन में आ रहा है बताइए, सुझाव बताइए। झारखंड के चौदह लोग फंसे हुए, झारखंड के मुख्यमंत्री भी बोल रहे थे। भाई बोलना तो बहुत आसान है, आपके बताओ ना आपके दिमाग में क्या चल रहा है, क्या करना चाहिए। लेकिन देश के प्रधानमंत्री ने देश और विदेश की सारी संस्थान आज वहाँ पे फोर्सेस भी लगी है, इंडियन ऑयल के लोग भी लगे हुए हैं, सेना भी लगी हुई है, पुलिस भी लगी हुई है, सभी लोग अपने अपने जिस प्रकार से कर सकते हैं सहयोग से आज हम इकतालीस जानों को बचाने में सक्षम हुए हैं।
में।
नहीं, बचना कौन चाहता है कि आपके पास बोलने के लिए है क्या? हम तो सत्र में बचना ही चाहते हैं, हम तो चाहते हैं आप बात कीजिएगा, चर्चा कीजिएगा, एक अच्छे Uttar Pradesh बनाने के लिए आप कैसा Uttar Pradesh चाहते हैं बताओ ना, आप क्या चाहते हैं। लेकिन कहानी ये कि उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। आज Uttar Pradesh में जिस प्रकार योगी जी शासन कर रहे हैं, आज क्राइम वहाँ पे जीरो पे आ गया है। वहाँ पर जिस प्रकार से लोग विदेशी कंपनियाँ और देश की कंपनियाँ पैसा लगा रही हैं, विकास बढ़ रहा है। आज वहाँ पर माँ बहन बेटियों की इज्जत सुरक्षित है, रात को भी सभी आराम से घूम फिर सकते हैं, लेकिन उससे बचने के लिए जवाब नहीं है, इस कारण से दाएं बाएं की बात करने का काम कर रहे हैं। देखिए, ये किसियानी बिल्ली खंबा नोचे, पिछले चुनाव में यही टीआरएस के साथ में लग के चुनाव लड़ रहे थे, तो ये इनको दुख व्यक्त करते हैं हम इस बात पे भी। इंडी जो बना है, ला एक तरफ से एक दिखाई देते हैं, अखिलेश इनके बारे में क्या बोलते हैं, तेलुगु देशम पार्टी क्या बोलती है, टीआरएस क्या बोल रही है, सारी चीज़ें जो बोल रहे हैं साफ साफ है, सबने नकार दिया है कांग्रेस को। कांग्रेस को कोई भी पसंद नहीं करता, इसलिए ये बातें खींचने वाली बातें ये आपस में कर रहे हैं। ये लगता है कि दुर्भाग्यपूर्ण है, जो इंडियन अलायंस बनाया है उसका परिणाम भी उसी प्रकार से निकलने वाला है।
आखिर क्योंकि जो स्कूल के जो अवकाश कैलेंडर होता है उसमें कई हिंदू फेस्टिवल नहीं है उस लिस्ट में।
ये कहने की बात ही नहीं है, हिंदू विरोधी तो है, वो चेयरमैन बने घूमते रहते हैं एनडीए के, जिन्होंने कहा सनातन तो एक डेंगू बुखार की तरह है, जिन्होंने कहा इसको सनातन को ख़त्म कर देना चाहिए, जो लोग मुस्लिम तुष्टिकरण कर रहे हैं लगातार, किस प्रकार से वहाँ पे बहन बेटियों की इज्जत लूटी जा रही है, और जो कैलेंडर निकाला गया, दो तरह का कैलेंडर निकाला गया। मैं पूछना चाहता हूँ उनसे, क्या वो मुसलमानों से ही पूछें कि भाई तुम्हारी तो छुट्टी होगी वाजिब, क्या हमें हिंदू के धर्मों की दिनों की भी छुट्टी करनी चाहिए, कैंसिल कर देनी चाहिए? मुसलमान भी नहीं कर सकता ऐसा काम जो, जो नीतीश कुमार कर रहे हैं। ऐसा तुष्टिकरण तो कभी भी हमने जीवन में किसी के भी, भी नहीं देखा है। लेकिन आज लगता है कि जब इनको इंडी जो अलायंस है इनका, जिसने अपना एक ढर्रा बना लिया है कि हमने हिंदुओं को गाली बकनी है, हिंदुओं को पलायन करके दिखाना है, हिंदुओं को प्रताड़ित करना है ताकि मुसलमान वोट इनको मिल जाए, मुस्लिम तुष्टिकरण की ओर आगे बढ़ रहे हैं।